हेलो गाइस, मैं तारा कुशवाहा। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही बढ़िया मिठाई जो कि एकदम रस भरी रहेगी, अंदर तक इसका रस भरा रहेगा, एकदम रसगुल्ले को फेल करती हुई मिठाई। तो सबसे पहले मैं आपको एक मिठाई कट करके दिखा देती हूँ कि कितनी सॉफ्ट है और कितना इसके अंदर रस भरा हुआ है और इसका टेस्ट कैसा है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली मिठाई हमारी बन करके तैयार हुई है। इसे बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही कम सामग्री में बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है इंडक्शन पे गर्म होने के लिए। इसी के साथ इसमें हम एक कप शुगर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे रेगुलर वाला कप लिया हुआ है जो चाय वाला होता है। अगर आपके पास ऐसी मेजरिंग कप है तो आप उसका यूज़ करिए। इसके बाद इसमें हम एक कप पानी ऐड करेंगे। जितना हमने शुगर डाला है ना उतना ही पानी भी हमें बराबर लेना है। इसीलिए आप मेजरमेंट करने के लिए कोई भी कटोरी कप ले सकते हैं। मैंने चाय वाला कप इसीलिए लिया था क्योंकि सभी के घर में अवेलेबल होता है और मेजरिंग कप जो होता है ना वो सबके घर पे नहीं होता है। इसको हम पकाएंगे तो थोड़ा सा इलायची डाल देते हैं दो, ताकि जो है ना इलायची का फ्लेवर आ जाए। उसके बाद इसमें हम केसर पाउडर डाल देंगे। मार्केट में बहुत ही ईजी मिल जाता है, आप ले लीजिएगा। दो पिंच केसर पाउडर डालेंगे और उसके बाद इसको मिक्स करते हुए पका लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बॉईल हो रहा है। हमें यहाँ पे एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की सी चिपचिपी हो जाए हमारी जो है चाशनी, इतना हमें बनाना है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसी हमारी चाशनी होनी चाहिए। देखिए चिपक रही है हाथ से हमारे, एकदम उंगलियों से। इस तरीके की चाशनी हमारी होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको हटा करके साइड में रख देंगे और नेक्स्ट स्टेप के लिए चल लेंगे। कढ़ाई रखा है मैंने और इसमें हम एक चम्मच घी ऐड करेंगे। ये मेरे पास देसी घी है, इसको ऐड करेंगे और फिर पिघलने का वेट करेंगे। जैसे ही पिघल जाएगी फिर हम इसमें एक कप सूजी यानी सेमोलिना ऐड करेंगे और उसके बाद इसको हम मिक्स करते हुए रोस्ट करेंगे। चार से पाँच मिनट तक रोस्ट करेंगे। सूजी का हमें कलर नहीं चेंज करना है, सिर्फ इतनी देर तक रोस्ट करना है कि कच्चापन निकल जाए और हल्की सी सोंधी सोंधी सी खुशबू आने लगे। तो यहाँ पे चार मिनट बाद जो है ना सूजी से सोंधी सोंधी सी खुशबू आ रही है, तो इसमें हम दूध ऐड करेंगे। एक कप मैंने सूजी लिया हुआ था तो उसमें हमें दो कप दूध ऐड करना है और उसके बाद इसको मिक्स करते रहना है। अगर हम मिक्स करते नहीं रहेंगे तो फिर सूजी में जो है ना लम्स पड़ जाएगा, इसलिए इसको हम मिक्स करते रहेंगे और दूध ऐड करते जाएंगे। उसके बाद हम इसको पका लेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसको मैंने तीन से चार मिनट तक पका लिया है। सूजी जो है ना डो बन गई है और बर्तन को छोड़ करके बाहर निकलने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको हम बाहर रख लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे एक प्लेट में घी लगा रही हूँ, इसमें हमें डो को रखना है। तो अगर हम घी लगाए रहेंगे तो डो जो है हमारे बर्तन से चिपकेगा नहीं। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटा कप कोकोनट पाउडर। ये मार्केट में बहुत ही आराम से अवेलेबल होता है, आप वहाँ से ले लीजिएगा। उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे। कोकोनट पाउडर डालने से इस मिठाई का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है जब हम इसको खाते हैं और अंदर मुंह में जब कोकोनट पाउडर जाता है ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, इसीलिए मैंने इसको यूज़ किया है। अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर लिया है और इसे मैंने एक लंबा लंबा सा बना करके रेडी कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने हाथ में थोड़ा सा घी लगाएंगे और फिर डो से एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे नींबू के बराबर का। उसके बाद इसको हम लड्डू जैसे थोड़ा सा गोल करेंगे, फिर अपने दोनों हाथों की सहायता से इसे गोल करके और फिर थोड़ा सा चपटा कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको चपटा कर दिया। उसके बाद डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने एक छन्नी लिया हुआ है। छन्नी को बीचों बीच में रख के और प्रेस कर देंगे। ये छन्नी जो है सबके घर पे रहती है, तो इस छन्नी से डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है। आप इस छन्नी से डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन हमारी बन करके तैयार हो चुकी है, आप देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से बाकी जो है ना वो बना लेंगे और ध्यान रखेंगे कि साइड साइड में फटे नहीं हमारी मिठाई। इसी तरीके से बाकी जो बचा हुआ डो है उसको भी हम छोटा-छोटा लेंगे और गोल गोल करके और फिर उसके ऊपर अच्छे से डिज़ाइन बना करके तैयार कर देंगे। बहुत ही इजी तरीके से मिठाई बन जाती है और इसे बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जो हमारे घर में अवेलेबल होती हैं। इसी प्रोसेस से देखिए यहाँ पे मैंने जो है ना बना करके सारी मिठाइयों को रेडी किया हुआ है। बहुत ही बढ़िया जो है ये दिख रही है, इसकी आप डिज़ाइन देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करने के लिए चलेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल जो है ना मैंने गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। जैसे ही ऑयल हमारा बढ़िया सा गर्म हो जाएगा ना वैसे ही हम मिठाई को फ्राई करने के डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार जो है डाल दिया है और ये जो है फटेगा बिल्कुल भी नहीं, इसलिए आप फटने के बिल्कुल भी वो टेंशन में मत रहिएगा। एक कोई भी चम्मच लेंगे और इसके ऊपर से ना इस तरीके से ऑयल हम डालेंगे। जब हम इस तरीके से ऑयल डालेंगे ना ऊपर से तो मिठाई हमारी थोड़ा सा फूलेगी। जब ये हल्का सा फूलेगी ना तो इसके अंदर चाशनी जाएगी तो ये बहुत ही बढ़िया लगेगी खाने में। अच्छी तरीके से मैंने इसको जो है ना फ्राई कर लिया है। पाँच मिनट फ्राई करने में लगा है। लाइट ब्राउन कलर आ चुका है। तो अब हम मिठाई को बाहर उठा करके रख लेंगे। बहुत ही बढ़िया सा प्यारा सा कलर दिख रहा है ना। सारी मिठाई को इसी तरीके से हम फ्राई करेंगे और फिर ऑयल से बाहर निकाल करके रख लेंगे। ध्यान रखिएगा कलर हमें इसका लाइट ब्राउन कलर ही करना है। अगर हम इसे डार्क गोल्डन कलर रखेंगे ना तो फिर जो है ये ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और कलर भी जो है काफ़ी डाउन रहेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे चाशनी ले लिया है। चाशनी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे क्योंकि हम मिठाई बना रहे थे ना तो उस टाइम में जो है चाशनी हमारी ठंडी हो गई है। चाशनी को जो है ना थोड़ा सा गर्म करेंगे और उसके बाद फिर हम मिठाई को उठा करके जो हमने बनाया हुआ था ना उसे चाशनी के अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है ना चाशनी को अलग से रख लिया है और इसके बाद इसमें मैं एक एक करके मिठाई को उठा करके डाल रही हूँ। और फिर हम क्या करेंगे, एक चम्मच लेंगे और चाशनी को जो है ना मिठाई के ऊपर डालेंगे ताकि जो है ना चाशनी अच्छे से मिठाई हमारी सोख ले, एकदम अंदर तक सोख ले। तो इसी तरीके से हम सारी मिठाइयों को डालते जाएंगे और फिर उसके ऊपर से चाशनी डालते जाएंगे। सारी मिठाई जो है इस तरीके से करने से बढ़िया से जो है ना चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेगी, तो बहुत बढ़िया जो है सॉफ्ट सॉफ्ट बन करके तैयार होगी। तो सारा डाल दिया है, ढक करके इसे पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि चाशनी और अच्छे से सोख ले। बीस मिनट बाद एक मिठाई को उठा करके मैंने प्लेट में रखा है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि कितनी रसभरी हमारी मिठाई बन करके तैयार हुई है। मैंने इसे कट कर दिया है। अब आप देख पा रहे होंगे कि कितनी ज़्यादा रस भरी है, अंदर तक एकदम रस जो है ना इसके भरा हुआ है। बहुत ही सॉफ्ट मिठाई हमारी बन करके तैयार हुई है। गाइस, आज की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इस video को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नया video अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरा video सबसे पहले देख पाएँ। फेसबुक पे देख रहे हैं तो तारा कुशवाहा फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye guys.